कास गंज हिंसा को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार पर दबाव लगातार बढ़ता ही जा रहा है फेस्बुक पर इस हिंसा को लेकर बरेली के जिलादिकारी के पोस्ट ने विवात को और बढ़ा दिया है बरेली के जिलारिकारी कैप्टन रागेंद्र विक्रम सिंग ने काजगंज घटना पर फेस्बुक पर एक पोस्ट किया रविवार की शाम 7 बचकर 55 मिनट पर 49 से शब्दों के इस चोटे से पोस्ट के बाद विवाद खड़ा हो गया इस पोस्ट के बाद बरेली के बीजेपी विधायक राजेश मिश्र ने कहा कि ऐसे अधिकारी की जगे तो जेल में है नहीं इस पिरकार की पोस्ट नहीं करना चाहिए इसका मलब वो मान सकता उनकी हमारी सरकार हमारे प्रदान मंत्री के खिलाब है और वो इस पिरकार के अगर ब्यान दे रहे हैं उन्होंने कोई पोस्ट डाली है तो उसके हम सिकायत करेंगे और उनकी सिकायत माननी है प्रदान मंत्री से लेगे माननी है राष्टी अध्यक से लेगे माननी है मुकमंत्री से लेगे माननी है प्रदेश अध्यक से लेगे मा महौल ठीक करने में अपनी ताकत लगानी चाहिए ना कि उसे बिगारने में। वहीं जब इस माबले में डियम ने आर विकरम सिंग से पूछा तो उन्होंने काहा कि प्रशासन की अनुमति के बिना ऐसे कायकरम से प्रदेश की कानुन व्यवस्था बिगरती है इसलिए मैंने ऐसे लिखा ने देखिए जो लौड नॉडर की समस्वाइं स्टेट मे आरही हैं हम लोगे सामने हैं की सिटुएशन में बिना प्रशासनिक आनुमति के परिमीशन के अगर कोई ऐसा काम होता है और इसमें ये कि एग्रिसीव होना अनायाज, पुलिस पर्मीशन सीखने करना और डिफाई करना इससे बड़ी परिशानियां पैदा होती हैं प्रदेश के सामने, प्रदेश का विकास का काम है, डिवलिमेंट का एफर्ट है, किस बुरी तरह रुपता हा अटकता है दिल्चस्प ये है कि कैप्टेन रागवेंद्र पुर्व सेन अफसर रहे हैं और इसी साल 30 अपरेल को रिटायर हो रहे हैं डियम ने आर्विकरम सिंग के नाम से बने फेस्बुक पेज पर ये पोस्ट गरतंतर दिवस के दो दिन बाद कासगंज में फैले तनाव के बात किया था न्यूस के लिए बरेली से संजीव शर्मा की रिपोर्ट